नमस्कार, प्रिय भक्तो, आज हम कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी, रमा एकादशी के विश्य में जानेंगे। युधिष्ठिर ने पूछा, जनार्दन, मुझ पर आपका स्निही है। अतह, कृपा करके बताईए कि कार्तिक के कृष्ण पक्ष में कौन सी एकादशी होती है। भगवान श्री कृष्ण बोले, राजन, कार्तिक के कृष्ण पक्ष में रमा नाम के विख्यात और परम कल्यान में एकादशी होती है। यह परम उत्तम है और बड़े-बड़े पापों को हरने वाली है। पुर्वकाल में मुचुकुंद नाम से विख्यात एक राजा हो चुके हैं। जो भगवान श्री विश्ण के भक्त और सत्य प्रतिग्य थे। अपने राजे पर निश्कंटक शासन करने वाले उन राजा की यहां नदियों में शुरेष्ट चंद्रभागा कन्या के रुप में उत्पन होई। राजा ने चंद्रसेन कुमार शोभन के साथ उसका विवाह कर दिया। एक बार शोभन दश्मी के दिन अपने ससुर के घर आये और उसी दिन समूचे नगर में पुर्ववत दिंडोरा पिटवाया गया कि एक आदशी के दिन कोई भी भोजन ना करे। इसे सुनकर शोभन ने अपनी प्यारी पत्नी चंद्रभागा से कहा प्रिये अब मुझे इस समय क्या करना चाहिए इसकी शिक्षा दो। चंद्रभागा बोली प्रभो मेरे पिता के घर पर एक आदशी के दिन मनुष्य तो क्या कोई पालतु पशु आदे भी भोजन नहीं कर सकते। प्राणनात ये दिया भोजन करेंगे तो आपकी बड़ी निंदा होगी। इस प्रकार मन में विचार करके अपने चित को शोबन ने कहा प्रिये तुम्हारा कहना सत्य है मैं भी वुवास करूंगा। देव के जैसा विधान है वैसा ही होगा। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं इस प्रकार द्रड निष्चे करके शोबन ने व्रत के नियम का पालन किया। किन्तु सुरियोदय होते होते उनका प रिप श्रेष्ट उदर शोबन इस व्रत के प्रभाव से मंद्राचल के शिखर पर बसे हुए परम रमणिये देवपूर को प्राप्त हुए। वहां शोबन दृत्य कुवेर की भाती शोबा पाने लगे। एक बार राजा मुचुकुन्द के नगरवासी विख्यात ब्राम को पहचान कर वे उनके समीप गए। शोबन भी उस समय द्विज श्रेष्ट सोम शर्मा को आया हुआ देखकर शिग्रही आसन से उठ खड़े हुए। और उन्हें प्रणाम किया। फिर क्रमर्ष अपने ससुर राजा मुचुकंद प्रिय पत्नी चंद्रभागा तथा समस् रमा ने कहा राजन वहां सक कुशल है। अश्चर यह है ऐसा सुन्दर और विचित्र नगर तो कहीं किसी ने भी नहीं देखा होगा। बताओ तो से आपको इस नगर की प्राप्ति कैसे हुई। शोबन बोले। द्विजेंद्र कार्ति के क्रिश्न पक्ष में जो रमा नाम की एक आदशी होती है। उसी का व्रत करने से मुझे ऐसे नगर की प्राप्ति हुई है। ब्रामन मैंने श्रद्धाहिन ओकर इस उत्तम व्रत का अनुष्ठान किया था। इसलिए मैं ऐसा मानता हूँ कि यह नगर स्थाई नहीं है। आप मुचु कुंद की सुन्दर कन्या चंदर भागा से यह सारा बृतांत कहिएगा। शोबन की बात सुनकर ब्रामन मुचु कुंद पूर में गए और वहां चंदर भागा के सामने उनोंने सारा बृतांत कह सुनाया। सोम शर्मा बोले शुभे मैंने तुमारे पति को प्रत्यक्ष देखा। इंदर पूरी के सम उनके दुधर्ष नगर का भी अवलोकन किया किन्तुवे नगर आस्तिर है तुम उसको स्तिर बनाओ चंद्र भागा ने कहा ब्रह्म रिशे मेरे मन में पती के दर्शन की लालसा लगी हुई है आप मुझे महां ले चलिए मैं अपने व्रत के पुन्ने से उस नगर को स्तिर बन एक आदशी सेवन के प्रभाव से चंद्र भागा का शरी दिव्य हो गया तथा उसने दिव्य गती प्राप्त कर ली इसके बाद मैं पती के समिप गई अपनी प्रेय पत्नी को आया हुआ देखकर शोबन को बड़ी प्रसनता हुई उन्होंने उसे बुलाकर अपने वाम भा प्रकी हो गई तब से लेकर आज तक मेरे द्वारा किये हुए एक आदशी व्रत से जो पुन्य संचित हुआ है उसके प्रभाव से यह नगर कल्प के अंत तक स्थेर रहेगा तथा सब प्रकार के मनुवांचित व्यभव से सम्रित शाली रहेगा न्रिप श्रेष्ट इस प हुमारे समक्ष रमा नामा के अदशी का वर्णन किया है यह चिंतामणी तथा काम देनों के समान सब मनोर्थों को पुर्ण करने वाली है